नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का आपके अपने channel children education 2M पर। और दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम लोग सीखने वाले हैं दो अंक का गुणा, और वो भी बहुत ही आसान तरीकों से। दोस्तों, इस वीडियो को आप शुरू से लेकर अंत तक ज़रूर से देखिएगा, जिससे कि आपको अच्छे तरीके से समझ में आए और आप कोई भी गलती ना करें। तो चलिए दोस्तों, इस वीडियो को बिना टाइम वेस्ट किए स्टार्ट करते हैं। देखिए दोस्तों, गुणा को कैसे बनाया जाता है। यहाँ पर दोस्तों हमारा पहला अंक क्या है? तीन। और दोस्तों इसको हमें किससे गुणा करना है? दो से। तो इसके लिए हमें क्या करना पड़ेगा? तीन के पहाड़े दो बार पढ़ने पड़ेंगे। चलिए दोस्तों हम तीन के पहाड़े दो बार पढ़ते हैं। तीन एकम तीन, तीन दो ना छः। तो दोस्तों तीन के पहाड़े दो बार पढ़ने पर क्या आया? छः। तो दोस्तों यहाँ पर हम छः को लिख देंगे। अब दोस्तों तीन के बाद क्या है? चार। और दोस्तों इसको हमें किससे गुणा करना है? दो से। दोस्तों आपको उसी तरीके से चार के पहाड़े दो बार पढ़ने हैं। चार एकम चार, चार दूना आठ। तो दोस्तों चार के पहाड़े दो बार पढ़ने पर क्या आया? आठ। यानी कि दोस्तों हमने चार को दो से गुणा किया तो क्या आया? आठ। दोस्तों यहाँ पर हम आठ को लिख देंगे। और दोस्तों ये हो जाएगा हमारा बहुत ही आसान तरीकों से आंसर। दोस्तों है ना ये बहुत ज़्यादा आसान। चलिए दोस्तों एक और क्वेश्चन को देखते हैं जिसकी मदद से आपको अच्छे तरीके से समझ में आए और आप कोई भी गलती ना करें। चलिए दोस्तों इसको भी हम बनाना सीखते हैं। तो दोस्तों यहाँ पर हमारा पहला अंक क्या है? दो। और दोस्तों इसको हमें किससे गुणा करना है? तीन से। दोस्तों आपको इसके लिए क्या करना पड़ेगा? दो के पहाड़े तीन बार पढ़ने पड़ेंगे। चलिए दोस्तों हम दो के पहाड़े तीन बार पढ़ते हैं। दो ही कम दो, दो दूना चार, दो तिया छः। तो दोस्तों दो के पहाड़े तीन बार पढ़ने पर क्या आया? छः। यानी कि दोस्तों हमने दो को तीन से गुणा किया तो क्या आया? छः। दोस्तों यहाँ पर हम छः को लिख देंगे। अब दोस्तों इसके बाद क्या है? तीन। और दोस्तों इसको हमें किससे गुणा करना है? तीन से। तो इसके लिए हमें क्या करना पड़ेगा? तीन के पहाड़े तीन बार पढ़ने पड़ेंगे। चलिए दोस्तों हम तीन के पहाड़े तीन बार पढ़ते हैं। तीन एकम तीन, तीन दूना छः, तीन तिया नौ। दोस्तों तीन के पहाड़े तीन बार पढ़ने पर क्या आया? नौ। दोस्तों यहाँ पर हम नौ को लिख देंगे। और दोस्तों ये भी हो जाएगा हमारा बहुत ही आसान तरीकों से आंसर। तो दोस्तों है ना ये बहुत ही ज़्यादा आसान। चलिए दोस्तों एक और क्वेश्चन को देखते हैं जिसकी मदद से आपको और भी अच्छे से समझ में आए। दोस्तों हमने ले लिया एक और क्वेश्चन। चलिए दोस्तों हम इसको भी बनाना सीखते हैं। दोस्तों इसको भी आपको उसी तरीके से बनाना है। यहाँ पर दोस्तों हमारा पहला अंक क्या है? दो। और दोस्तों इसको हमें किससे गुणा करना है? चार से। तो इसके लिए हमें क्या करना पड़ेगा?
दो के पहाड़े चार बार पढ़ने पड़ेंगे। तो चलिए दोस्तों, हम दो के पहाड़े चार बार पढ़ते हैं। दो ही कम दो, दो दो ना चार, दो तिया छः, दो चौके आठ। तो दोस्तों दो के पहाड़े चार बार पढ़ने पर क्या आया? आठ। दोस्तों यहाँ पर हम आठ को लिख देंगे। अब दोस्तों दो के बाद क्या है? एक। दोस्तों आपको उसी तरीके से एक को चार से गुणा करना है। तो इसके लिए हमें क्या करना पड़ेगा? एक के पहाड़े चार बार पढ़ने पड़ेंगे। चलिए दोस्तों हम एक के पहाड़े पढ़ते हैं। एक ही कम एक, एक दो ना दो, एक तिया तीन, एक चौके चार। तो दोस्तों एक के पहाड़े चार बार पढ़ने पर क्या आया? चार। दोस्तों यहाँ पर हम चार को लिख देंगे और दोस्तों ये भी हो जाएगा हमारा आंसर, और वो भी बहुत ही आसान तरीकों से। I hope दोस्तों ये वीडियो आपको बहुत ही ज़्यादा पसंद आई होगी। वीडियो पसंद आई होगी तो वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, जिससे कि हमारी अगली वीडियो वो सबसे पहले आप तक पहुंचेगी। दोस्तों मिलते हैं कोई नई वीडियो में कोई नए टॉपिक के साथ। तब तक के लिए धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।
Yeah.